Hello dear students and parents, ये वीडियो देखने से पहले ये आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, नीचे कमेंट कीजिए और हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आप नए हैं, और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना भूलिएगा नहीं। अब आप अपनी वीडियो देख सकते हैं।
Hello dear students of class 3, आज हम पढ़ने वाले हैं आपका ENV का चैप्टर नंबर 25 My Tehsil. बच्चों तहसील का मतलब क्या? तहसील का मतलब है तालुका, ठीक है। सो डिटेल में हम पढ़ेंगे। सबसे पहले ये दो पेजेस आप देख सकते हैं, पेज नंबर 165 एंड 166। तो चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले इस पिक्चर के साथ। ये पिक्चर में आपको काफी सारे घर दिख रहे होंगे जो एक विलेज का सीन है। तो इसे क्या कहेंगे हम? बहुत सारे जब हाउसेस इकट्ठा होते हैं तो बनता है एक छोटा सा विलेज। अगर ऐसे काफी सारे विलेजेस जुड़ जाए तो बनता है तहसील। जैसे यहां पर आप देखो, देसर तहसील, सावली तहसील, वडोदरा, वाघोड़िया, डभोई, सिनोर, करजन, पादरा, ये सब तहसील्स हैं, मतलब तालुकाज हैं और इसके अंदर बहुत सारे छोटे-छोटे विलेजेस हैं। तहसील का मतलब याद रखना बच्चों, तहसील का मतलब तालुका होता है। There are 8 talukas in Vadodara. मैंने ये जो एग्जाम्पल लिया है बाजू में मैप, यहां पर टोटल 8 तालुकाज है वडोदरा डिस्ट्रिक्ट के अंदर। आगे हम बढ़ेंगे ये पेज के साथ और यहाँ पे कुछ डायग्राम है। सो यहाँ पर एक नाम है, this is Ruchan's village. Ruchan एक लड़का है, इसका गांव है, उसके गांव का नाम है जयपुर। अब देखो यहाँ पर सेंटर में लिखा हुआ है Jaipur. Given below are the details of villages around Jaipur. Jaipur के आजू बाजू में फालू नाम का विलेज है, अगलोड, हीरापुरा, हाथीपुरा, ये सारे विलेजेस इस जयपुर विलेज के आजू बाजू में हैं। मतलब इस लड़के का जो विलेज है उसके घर के आजू बाजू में। सो, आपसे बच्चों मैं क्वेश्चन पूछना चाहता हूं कि आपके विलेज के आजू बाजू में कौन से विलेजेस हैं? सो, अगर बच्चों मुझे कोई पूछता है कि आपके गांव के आजू बाजू में कितनी अदर विलेजेस है, आपको नाम पता है, तो मैं लिखना चाहता हूं कि मेरे गांव के आजू बाजू में रतनपुर नाम का गांव है, पावी नाम का विलेज है, ठलकी है, डूंगरवाट है, रासली है और काफी सारे हैं, बट मैंने यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स लिखे हैं। आगे अगर आपसे कोई पूछे कि in which tehsil your village, आप कौन से तालुका में है आपका विलेज, तो मैं लिखना चाहूंगा कि my village is in Pavi Jetpur tehsil. मेरा जो गांव है वो पावी जेतपुर तहसील के अंदर आता है। तो अब मैं मेरे गांव की डिटेल देने वाला हूं। सबसे पहले मेरा नाम क्या है, यहाँ पर लिखा है मेरा नाम मैंने। सो मेरा नाम है हार्दिक।
I am living in Pavi Jetpur village. So ये मेरा पावी जेतपुर विलेज है और उसके आजू बाजू के जो विलेजेस है उसकी इंफॉर्मेशन मुझे यहाँ पर लिखनी है। तो सबसे पहले मैंने लिखा एक गांव रतनपुर, उसके बाद लिखा सुस्काल, फिर लिखा डूंगरवाट और फोर्थ लिखा चलामली। सो यहाँ पर कुछ इंफॉर्मेशन लिखी गई है कि we have seen about the villages which are near by. सिर्फ हमने देखे हमारे आजू बाजू के गांव, पर मैं आपको बताना चाहता हूँ गुजरात के अंदर 250 तालुकाज है, मतलब तहसील से। There are various villages in each tehsil, और हर एक तहसील मतलब तालुका के अंदर बहुत सारे छोटे छोटे विलेजेस है। So these group of villages को कहते हैं तहसील। और आइए चलिए हम बात करते हैं डिटेल में और कुछ डिटेल्स हम लोग कलेक्ट करते हैं। सो, यहाँ पर एक और चार्ट है जो है रतन का तहसील। किसका? एक लड़का है जिसका नाम है रतन। सो, ये रतन का तहसील है, रतन का तहसील है वडोदरा। और यहाँ पर वडोदरा के अंदर काफी सारे अदर तहसील्स है जो यहाँ पर डिस्कस किए गए हैं। एक है सावली, यहाँ पर है पादरा, वाघोड़िया, करजन, ये सारे तहसील है। वडोदरा भी एक तहसील है, पर वडोदरा पूरा इन सबका मेन है, उसे हम डिस्ट्रिक्ट भी कहते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन पूछा है which are the other tehsils, तो यहाँ पर दूसरे कौन से तहसील्स है? सो, वडोदरा के अंदर दूसरे तहसील्स है जैसे कि सिनोर है, बराबर है, ये रहा, डभोई है, ये भी आता है, और इसके साथ साथ देसर है। ये सारे के सारे वडोदरा डिस्ट्रिक्ट के अंदर आते हैं। इन विच डिस्ट्रिक्ट योर तहसील, जो मेरा तहसील है वो छोटा उदयपुर डिस्ट्रिक्ट के अंदर है, पावी जेतपुर जिसे कहते हैं तहसील, और वो छोटा उदयपुर डिस्ट्रिक्ट में गिना जाता है। आइए चलिए इस पेज के ऊपर हम कुछ और इन्फॉर्मेशन लेने वाले हैं, जैसे कि मेरे विलेज का नाम। सो मेरे विलेज का नाम है पावी जेतपुर। मेरा विलेज कौन से तहसील में आता है? सो मेरा विलेज पावी जेतपुर तहसील में ही आता है। मेरे पावी जेतपुर तहसील के आजू बाजू में कुछ और तहसील से उसके नाम आपको लिखने हैं, जैसे कि पहला तहसील है कवाट जो बाजू में है, बोडेली वो भी बाजू में है, संखेड़ा एंड नसवाड़ी, ये सारे के सारे जो तहसील है वो सब के सब पावी जेतपुर तहसील के आजू बाजू में है, मतलब नेबरर्स है। आगे यहाँ पर लिखा है there are many villages near by, आजू बाजू में बहुत सारे छोटे छोटे गांव हैं। जब ये छोटे छोटे विलेजेस एक साथ में हो जाते हैं तो उसे तहसील कहते हैं, बट पर ये सारे तहसील जब जुड़ जाते हैं उसे कहते हैं डिस्ट्रिक्ट। आप देखो यहाँ पर ये है वडोदरा डिस्ट्रिक्ट और ये है छोटा उदयपुर डिस्ट्रिक्ट, जिसमें मैंने अभी बात करी थी संखेड़ा, नसवाड़ी, कवाट, छोटा उदयपुर, जीतपुर, ये सब सारे उसके तहसील है। वडोदरा के सावली, वडोदरा, वाघोड़िया, डभोई, सिनोर, करजन, पादरा, ये सब वडोदरा के तहसील से। सो अब आपको समझ में आया होगा कि तहसील भी क्या है और डिस्ट्रिक्ट कैसे कहते हैं। आइए चलिए लास्ट पेज 167 को फिलअप करते हैं। हमको बोला है कि थिंक एंड राइट, सोच के लिखो आपके तहसील में कौन से कौन से जानवर रहते हैं।
या पाए जाते हैं। तो भाई काव, बफेलो और गोट, गाय है, भैंस है, बकरी, ये तो मिलते हैं। उसके अलावा काफ़ी सारे एनिमल्स हैं। यहाँ पर तीन जगह है तो मैंने तीन ही नाम लिखे। उसके अलावा आपके गांव में जो है, आपके तहसील में जो है, वो आप यहाँ पर लिखिएगा। व्हीकल्स कौन से कौन से मिलेंगे भाई? मेरे वहाँ तो बहुत सारी बाइक्स हैं, कार्स हैं, ट्रक, बस, स्कूटर कह लें, टेम्पो कह लें, जीप कह लो, बहुत सारे छकड़ा कह लो। उसके अलावा पिलग्रिमेज, पिलग्रिमेज प्लेसेस मतलब ऐसे स्थल, ऐसी जगह जहाँ मंदिर जैसे हो। तो एक है रायमुनि महाराज का मंदिर, दूसरा है श्रीनाथ जी की हवेली और राम मंदिर। उसके अलावा हनुमान जी टेम्पल है, शंकर भगवान का मंदिर है, अम्बे माता का मंदिर है और काफ़ी सारे मंदिर है। प्लेसेस फॉर साइट सीइंग, देखने लायक और घूमने लायक स्थल। सो माखनिया पर्वत मतलब माउंटेन्स है जो दूर से आपको माखन जैसा सफ़ेद दिखेंगे। आप मस्ट विजिट करना चाहेंगे, आप Google कर सकते हैं। इसके अलावा है सुखी डैम, पानी का डैम है बड़ा सा, बहुत ही बढ़िया है। रेनी सीजन में तो ये बहुत ही खूबसूरत नज़ारा होता है यहाँ घूमने का। और दूसरा है भाषा केंद्र, सिर्फ पावजेतपुर से सात किलोमीटर दूर भाषा केंद्र है। ये भी इंटरेस्टिंग प्लेस है विजिट करने के लिए। सो यहाँ पर और भी कुछ जगहों के नाम और जो आपके तहसील में फेमस है वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। आगे बढ़ना चाहेंगे हम, टेल एंड थिंक, सोचो और कहो। लेकिन क्या सोचे भाई, जितने भी विलेजेस नियर बाय है, योर विलेजेस, उसे हम कहेंगे नेबरिंग विलेजेस, बिल्कुल बराबर है। आजू बाजू के विलेजेस नियर नेबरिंग विलेजेस कहेंगे। वैसे जितने भी तहसील्स आपके आजू बाजू में हैं उसे हम नेबर तहसील कहेंगे, ये भी बिल्कुल सही है। सो समटाइम्स क्या होता है कि कुछ विलेज होते हैं या एक तहसील में नहीं, एक से ज़्यादा तहसील में भी होते हैं। तो अगर आपको ऐसे कोई नाम पता है तो प्लीज़ यहाँ पर लिखिए और फिर आगे बढ़िए नेक्स्ट एक्सरसाइज के ऊपर। यहाँ पर भी सोच समझ करके लिखिए, लिखा है क्या, यहाँ पर एक तहसील का नाम दिया है, फिर उसका विलेज, फिर वो विलेज में आपका कौन रिलेटिव रहता है और वो वहाँ पर क्या करता है। तो सबसे मैंने यहाँ पर भरा हुआ है नंबर वन पे डेडियापाड़ा। डेडियापाड़ा तहसील है और विलेज भी डेडियापाड़ा है और काफ़ी सारे विलेजेस है, बट मैंने लिखा है डेडियापाड़ा मेन विलेज, जिसमें मेरे जीजा जी रहते हैं और वो वहाँ पर बिजनेस करते हैं। सेकंड नंबर पे मैंने लिया है नांदोद। नांदोद करके एक तहसील है नर्मदा के अंदर, जिसका विलेज है खड़गदा। और यहाँ पर कौन रहता है, मेरे फोई फुआ और मेरा कजीन। और वो लोग क्या करते हैं वहाँ, मेरे फुआ जो है वो शॉप चलाते हैं और मेरा जो कजिन ब्रदर है वो नर्मदा डैम में जॉब करता है। तीसरे नंबर पे आता है तिलकवाड़ा, ये तहसील है, वहाँ का विलेज बहुत सारे, लेकिन मैंने तिलकवाड़ा मेन विलेज ही लिया हुआ है क्योंकि वहाँ पर मेरी कजिन रहती है और वो जॉब करती है। फोर्थ नंबर पे मैंने लिया हुआ है नडियाद। नडियाद एक तहसील है, नडियाद विलेज है, मतलब एक विलेज कहो, तहसील नडियाद भी है और वहाँ पर मेरा अच्छा वाला मतलब एकदम पक्का वाला फ्रेंड रहता है और वो वहाँ पर जॉब कर रहा है। नडियाद एक्चुअली में है सिटी, पर वो नडियाद तहसील में काउंट किया जाता है। सो, आप भी बच्चों, आपके पास जितनी भी इंफॉर्मेशन है आप अपने बड़ों से पूछकर यहाँ पर लिख सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं। सो, इसी के साथ हमारा चैप्टर यहाँ पर होता है फिनिश ओवर और मैं आपसे विदाई लेना चाहूँगा। बट विदाई लेने से पहले अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है, लाइक कर दो, शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को फॉर द फ्यूचर वीडियोस के लिए।